हेलो प्रेंट चले आप लोगों को दिखा रहा हो यह दर्भंगा से चल गड़ यह हाइवे पटना तक जाएगी देखें इस हाइवे की कितनी एक खास्यत यह है यह हाइवे इतनी लंबी चोड़ी बनाई गई है जो पर तीन लाइन है और तीनु लाइन यहाँ पे तूबे है क्योंकि एक लाइन जैसे है वन वे रादा 3.5 का तूबे है तो 7.5 से भी फराद जादे ही बनाए गया है जिसके कारण यहाँ पे कोई ट्रैफिक जाम नहीं लगते है और कोई एक्सिरेंट की चांस नहीं होती है देखें करते तो लाइन यहाँ पे तूबे है कोई जैसे को सरखें यह पतना से चल कर यह तर्वंगा से चल कर पढ़ना तक जाई है जिस आएवे का फोल पर मता है नेशनल हाइब जो गोर्मेंट सरकार की द्वारा यह बनाया जाती है बनाया जाती है यह रोड़ और यह रोड़ की डेसिकल परपस यह होता है कि असानी से इस प्लेस स इस दोनों तरब के लंबाई चोड़ाए और बीच में पार्किंग के फैसिलिटी दिया गया है या फैसिलिटी जो प्रवाइट किया गया है या दुलगाटना से बचने के पर जो चोड़ा गया है जिस गैप पर्किंग किया हुआ है आपको देख रहा होगा जहारी की तरह य महिना में यह पूच को खिल जाती है तो और खुबसूरत है देखने में लगती है परंतु यह हाईवे गाउं से बहुत जूर हटकर बनाए गया है क्यांकि पर्टेख भैकल का स्पीड वह हंडेड किलो मीटर से भी जैदा होती है इसलिए इसका गाउं से अलग बनाया जात है यह हाईवे का होने से हम लोगों की टाइन टाइम की कंजूमिक होता है इसे आप से टाइम से भी कहते हैं इस हाईवे की सेसलिटी इसनी दी जाती है कि कोई प्रॉब्लम ना आये भैकल चलाने वाले ड्राइबर को देखे यह हाईवे कि इसमूथ है और यह एडंगी प्रॉब्लम नहीं राती है पूरे कंप्लेइन और एसमूथिं करते हैं यह बनाये जाता है बनाये गया यह हाईवे का विजाइन यह पूरे इंगिनियरिंग बेसिस पर है और यह हाईवे इतनी खुब्जूरत है देख करते हैं आप यह इसके दोनों तरह को यह थेटी की सब्सक्राइब करते हैं और देखने में और फुर्फ लगते हैं चले आप हम पाटना पहुंच गया है हाजी फूर में इंट्री कर गए